सो, आज के वीडियो का टॉपिक है add new Facebook lead ads leads to Airtable. सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने फेसबुक में जो न्यू लीड जनरेट करते हैं ऑटोमेटिकली आप उनकी डिटेल्स अपने Airtable की एक पर्टिकुलर टेबल में एज अ रिकॉर्ड क्रिएट करवा सकते हैं। कैसे करना है automation सेट मैं बताऊंगा पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why click करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। देन ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ Facebook lead ads to Airtable. ठीक है, मैंने ये नाम दे दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। तो यहाँ पे वर्कफ्लो को नाम दे दिया है। मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई है, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, मैं चाहता हूं कि मेरे Facebook Lead Ad के द्वारा जब भी कोई न्यू लीड जनरेट हो तो ऑटोमेटिकली उस लीड का डेटा मेरे Airtable की इस टेबल में, जिसका नाम है Airtable automation, यहाँ पे ऐड हो जाए, जैसे कि फुल नेम, क्वेरी, ईमेल और फ़ोन नंबर। ऐसा automation मैं चाहता हूँ। ऐसा automation सेट करने के लिए मुझे अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा सबसे पहले Facebook Lead Ads को। देन ट्रिगर इवेंट में मैं चूज़ करूँगा न्यू लीड इंस्टेंट को। कनेक्ट पे क्लिक करूंगा कनेक्शन के लिए, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Facebook lead ads पे। देन ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है और जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि कनेक्टेड है मेरा Facebook lead ads Pabbly Connect से। यहाँ से मैं अपना पेज सेलेक्ट कर लूँगा तो ये मेरा पेज है द सैलून। ओके, इसके अंदर एक फॉर्म जो है लीड जनरेशन फॉर्म मैंने ऐड करके रखा है, उसी को मैं चाहता हूँ जब भी कोई फिल करे तो उसकी डिटेल्स Airtable में ऐड हो जाए। तो उसके लिए मुझे ये पेज सेलेक्ट करना होगा। तो क्या नाम है मेरे पेज का, द सैलून। यहाँ पे सर्च करूँगा, चूज़ कर लूँगा। एंड लीड जनरेशन फॉर्म एक ही बनाया है मैंने उसके अंदर, दैट्स वाई वो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं the salon query destination. Okay, यही वो फॉर्म है। क्लिक करूँगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो यहाँ पे शो होने लगेगा waiting for webhook response. Means अभी जब भी कोई पर्सन फॉर्म फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म सबमिशन की डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा। लेकिन उससे पहले हमें टेस्ट करना होगा। लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगा Facebook lead ads testing tool का। ओके, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो एक न्यू पेज ओपन होगा, Facebook lead ads testing tool open हो जाएगा। यहाँ से आपको दोबारा अपना पेज सेलेक्ट करना है, है ना। क्या नाम था आपके पेज का, सैलून। ओके, तो यहाँ पे मैं सैलून टाइप करता हूँ, कंट्रोल एफ करके ये मिल गया। क्लिक करके इसको मैं चूज़ कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया अपना पेज, है ना।
हाँ, पैच सेलेक्ट करने के बाद अब मैं क्या करूँगा, मैं एक टेस्ट करूँगा, है ना। मैं as a user form submit करूँगा और चेक करूँगा Pabbly Connect के पास जाके कि वहाँ पे डिटेल्स रिसीव होती हैं या नहीं। तो प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करूँगा तो फॉर्म मेरे सामने आ जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो मान लीजिए मेरा नाम है डमी यूज़र, ईमेल एड्रेस ये है और जो मेरी क्वेरी है वो है test query. Okay, so this is a test query, ठीक है, फुल स्टॉप, सिंपल। देन यहाँ पे मैं अपना फ़ोन नंबर ऐड कर देता हूँ, ठीक है, एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके फॉर्म कर देता हूँ सबमिट। सक्सेसफुली सबमिट हो गया फॉर्म। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स अपने पास कैप्चर की कि नहीं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे अभी भी शो हो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। तो हम कम से कम 10 से 12 सेकंड का वेट करेंगे, उसके बाद हम चेक करेंगे कि यहाँ पे डिटेल्स रिसीव होती हैं या नहीं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 8 से 10 सेकंड के बीच में रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और हमारे सामने डिटेल्स देख पा रहे हैं आप, जो मैंने फॉर्म फिलअप करते वक्त डिटेल्स ऐड की थी वो सारी डिटेल्स मेरे सामने है। मीन्स कनेक्शन एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है Facebook Lead Ads और Pabbly Connect के बीच में। अब मैं चाहता हूँ कि जो फॉर्म सबमिशन की डिटेल्स है मेरी Airtable की इस टेबल में ऐड हो जाए। तो ऐड करवाने के लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूँगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। ओके, तो मैं यहाँ पे पहले सारी रोज़ डिलीट कर देता हूँ, ओके अपनी, ठीक है, है ना, यहाँ पे आ जाता हूँ। तो मैपिंग जो है, हम मैपिंग में क्या करेंगे अभी नीचे आके मैं आपको मैपिंग के बारे में बताऊंगा, लेकिन अभी हम नेक्स्ट क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं Airtable में डेटा ऐड करवाना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक्शन एप्लीकेशन में आके चूज़ कर लेंगे अपने Airtable को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Airtable को। देन उसके बाद एक्शन इवेंट में चूज़ करेंगे क्रिएट रिकॉर्ड को, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन उसके बाद यहाँ पे टोकन ऐड कर देंगे। ओके, टोकन कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सब नीचे आपको डिटेल्स दी गई हैं, है ना। तो यहाँ पे आपको सिंपली ब्लू कलर में जो लिखा हुआ है डेवलपर हब, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका एक न्यू पेज ओपन होगा Airtable का। देन यहाँ पे आपको एक्सेस टोकन्स मिल जाएंगे जो भी आपने क्रिएट किए होंगे अभी तक। मैं एक न्यू टोकन क्रिएट करता हूँ जिसको मैं नाम दे देता हूँ एफ बी। ओके, सिंपल सा नाम दे दिया। देन ऐड अ स्कोप पे क्लिक करके ये सारे स्कोप सेलेक्ट कर लूँगा मैं, है ना। आपको भी सारे के सारे सिलेक्ट करना है, ठीक है, है ना। इसको आप भले ही छोड़ देना, ब्लॉक मैनेज को आप भले ही छोड़ देना, मैं भी छोड़ रहा हूँ, है ना। बाकी सारे आपको सिलेक्ट करना है स्कोप्स। देन आपको यहाँ पे एक्सेस पे आ जाना है। देन यहाँ पे आपको चूज़ करना है all current and future bases and all current and future work spaces को। ओके, चूज़ कर लेना है सिंपल, है ना। देन ऐड अ बेस पे भी आपको all current and future bases in this work space choose कर लेना है सिंपल। देन नीचे आना है और क्रिएट टोकन पे क्लिक कर देना है। यानी यहाँ से आपको टोकन मिल जाएगा, कॉपी करना है, डन पे क्लिक करके वापस Pabbly Connect पे जाना है और टोकन वाली फील्ड पे पेस्ट कर देना है सिंपल।
देन उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी बेस आईडी सेलेक्ट कर लेनी है। तो मेरी बेस आईडी है Airtable automation. वापस आऊँगा, सर्च करूँगा Airtable automation नाम की बेस आईडी को और चूज़ कर लूँगा, सिंपल। देन उसके अंदर एक ही टेबल मौजूद है जिसका नाम है मैसेज डिटेल्स, दैट्स वाई वो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो जाएगी क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। Then full name, query, email, phone number ये मुझसे मांग रहा है। तो यहाँ पे ये चार फील्ड्स इसलिए आई क्योंकि यहाँ पे मैंने चार ब्लैंक कॉलम बनाए, तो इनके अंदर मुझे डिटेल्स ऐड कर देनी है। ये सारी डिटेल्स मुझे ऊपर पहले ही मिल चुकी हैं with the help of Facebook lead ad. ये रही क्वेरी, ये रहा ईमेल, ये रहा फ़ोन मोबाइल फुल नेम, ये रहा फ़ोन नंबर। तो चारों को यहाँ पे ऐड करने के लिए जैसे कि मैंने बताया आपको टेक्निक के बारे में मैपिंग, मैपिंग का यूज़ करेंगे। चलिए बताता हूँ कैसे करते हैं मैपिंग। ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना होता है, नीचे ऑप्शन आता है हमारी प्रीवियस स्टेप का जो कि हम फेसबुक, ओके क्लिक करेंगे उस पर तो सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें फुल नेम फाइंड करना है, ये रहा, क्लिक करके ऐड कर देना है। जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब कोई न्यू पर्सन आके हमारा फॉर्म सबमिट करेगा, कोई न्यू लीड जनरेट होगी, तो ऑब्वियस सी बात है उसका जो फुल नेम होगा वो डिफरेंट होगा, हर पर्सन का नाम अलग होगा। तो जो भी वन बाय वन नाम होगा वो चेंज होकर इस ब्लैंक फील्ड में ऐड होता जाएगा बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट की, क्योंकि ये डेटा हमने यहाँ पे अभी मैप किया है। तो मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है, that's why mapping is important, ठीक है। इसी तरह से क्वेरी मैप कर देंगे, ये रही query, this is a test query. Then उसके बाद नीचे आ जाएंगे, ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैप कर देंगे, ये रहा ईमेल एड्रेस मैप कर दिया। देन इसी तरह से फ़ोन नंबर मैप कर देंगे, ये रहा फ़ोन नंबर मैप कर दिया। क्लिक करेंगे सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो आप देख पाएंगे यहाँ पे एक न्यू रो के अंदर ये पूरा का पूरा डेटा ऐड हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये रहा full name, query, email address, phone number. तो इसकी प्रेजेंस बता रही है कि automation सेट हो चुका है। जस्ट अब हमें नीचे आके सेव पे क्लिक कर देना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी, इंस्टेंटली होगी। क्या होगा, जब भी आपके Facebook Lead Ads के द्वारा कोई न्यू लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली उस लीड जो भी फॉर्म में पर्सन ने अपना डेटा सबमिट किया है वो सारा का सारा सेव हो जाएगा आपकी टेबल की एक टेबल में बिल्कुल तुरंत, है ना। और ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली चलती रहेगी जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.